Hello everyone, welcome to Maitree Pathshala. Hope you all are safe and healthy. So आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कक्षा 4 की हिंदी व्याकरण की वर्कशीट। टॉपिक हमारा है सर्वनाम। सबसे पहले हम समझते हैं कि सर्वनाम किसे कहते हैं, इसके कितने भेद होते हैं, उसके बाद हम इसकी वर्कशीट को डिस्कस करेंगे। So now let's begin. First हमारा क्वेश्चन यही होगा कि सर्वनाम की परिभाषा लिखिए कि सर्वनाम होता क्या है। संज्ञा की जगह पर प्रयोग होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। कि यदि आप अपने दोस्त के बारे में बात कर रहे हैं, आपका दोस्त का नाम है राम, आप बार-बार उसका नाम ले रहे हैं, जैसे कि राम बहुत अच्छा है, राम बहुत मेहनती है, राम, अम, राम से मैं बहुत प्यार करता हूँ, राम मेरा दोस्त है, तो आप बार-बार क्या कर रहे हो, राम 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 शब्द बार-बार आप यूज कर रहे हो। इसकी जगह यदि आप सर्वनाम शब्द का यूज करेंगे, जैसे कि राम मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, वह बहुत मेहनती है, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, वह अपने माता-पिता का लाडला है। तो जो आपने ये वह शब्द यूज किया है, मैं शब्द यूज किया है, ये सभी क्या है, सर्वनाम है। राम क्या था हमारा, संज्ञा शब्द था, तो संज्ञा की जगह पे जो आप शब्द यूज कर रहे हैं वो हमारे क्या है, सर्वनाम। और जब आप सर्वनाम शब्दों का यूज करते हैं तो भाषा बहुत ही सुंदर, सरल और सहज हो जाती है, आपको समझना, उसको लिखना आसान हो जाता है। नेक्स्ट हमारा है सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, उनके नाम लिखिए। सो सर्वनाम के छह भेद होते हैं, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। तो चलिए हम वन बाय वन अब इन सबको समझते हैं कि इनकी परिभाषा क्या होगी, इनके एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं, क्योंकि यदि आप इनको नहीं समझेंगे तो आपको वर्कशीट करने में फिर प्रॉब्लम होगी। हमारा है पुरुषवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द बोलने वाले, सुनने वाले या अन्य किसी व्यक्ति के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि तुमने स्कूल का काम कर लिया, तो जो तुमने शब्द है ये क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम है। माँ मैं खेलने जा रहा हूँ, तो मैं क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम है। अब आप अगला एग्जाम्पल देखिए, हाँ मैंने तो कर लिया लेकिन इसने अभी तक स्कूल का काम पूरा नहीं किया है। सो ये बच्चा क्या कह रहा है कि मैंने तो अपना काम कर लिया लेकिन इसने अभी तक स्कूल का काम कंप्लीट नहीं किया है। सो जो यहाँ पे मैंने शब्द यूज हुआ है, इसने शब्द यूज हुआ है, ये क्या है, हमारे पुरुषवाचक सर्वनाम है। इसके अलावा जैसे कि मैं, हम, हमारा, तू, तुम, तुम्हारा, वह, वे, उनका आदि, ये सभी शब्द भी हमारे क्या होते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम में आते हैं। नेक्स्ट हमारा है निश्चयवाचक सर्वनाम।
जो सर्वनाम शब्द किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में निश्चित जानकारी दे, आपको बिल्कुल पता होना चाहिए कि हाँ इसी चीज के बारे में बात की जा रही है, तो वो क्या होगा आपका निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। जैसे कि लड़की क्या बोल रही है, इसे उठाकर उस कूड़ेदान में डाल दो, यानी कि इसको पता है कि ये किसके बारे में बात कर रही है, तो ये क्या हो गया हमारा निश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। जैसे कि लड़की क्या बोल रही है, यह मेरी किताब है, इसे मेज पर रख दो, तो जो इसने यह और जो इसे शब्द यूज किए हैं ये हमारे क्या हो गए, निश्चयवाचक सर्वनाम हो गए, क्योंकि इसमें लड़की को पता है कि यह मेरी किताब है और इसे मेज पर रखना है, तो उस लड़की को हर चीज की जानकारी है। मीन्स ये क्या हो गया हमारा निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द हो गया। इसके अलावा हम इसके और भी उदाहरण देख सकते हैं, जैसे कि यह मेरा बस्ता है, तो जो यह शब्द है ये क्या हो गया हमारा निश्चयवाचक हो गया, आपको पता है कि यह मेरा ही बस्ता है। वह मेरी मम्मी है, सो वह क्या है आपका निश्चयवाचक सर्वनाम है। इसने काम कर लिया, सो इसने क्या है हमारा निश्चयवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट हमारा है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, जिसमें कि आपको पता नहीं होता कि किसके बारे में बात की गई है, वो होता है आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम। ऐसे सर्वनाम शब्द जो किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु की जानकारी नहीं कराते उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि फोन पर कोई आपसे बात करना चाहता है, ये बच्चा अपनी मदर को क्या बोल रहा है कि फोन पर कोई आपसे बात करना चाहता है, मीन्स इस बच्चे को नहीं पता कि फोन पर कौन है जो उसकी मदर से बात करना चाहता है। तो जो कोई शब्द है ये हमारा क्या होगा, अनिश्चयवाचक हो गया। नेक्स्ट है किसी ने यह गमला तोड़ दिया, तो जो किसी शब्द है ये क्या है हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, क्योंकि इन बच्चों को नहीं पता कि जो ये गमला है ये किसने तोड़ा है। इसके अलावा और एग्जाम्पल देखिए आप, बिस्तर के नीचे कुछ गिरा है, मीन्स पता नहीं है कि क्या गिरा है, वहां पर कुछ गिरा है, सो कुछ क्या है हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। आपको बाहर कोई बुला रहा है, सो जो कोई शब्द है वो हमारा क्या हो गया, अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। नेक्स्ट हमारा है प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम ये तो बिल्कुल अपने नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि ऐसे सर्वनाम शब्द जो प्रश्न पूछने के लिए काम में आते हैं उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जैसे कि आपका क्या नाम है, सो जो क्या है वो क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। आपको किससे मिलना है, सो जो किससे शब्द है वो भी क्या है हमारा प्रश्नवाचक सर्वनाम है। जैसे कि तुम कहाँ रहते हो, सो कहाँ हमारा क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। तुम किस कक्षा में पढ़ते हो, तो किस, किस क्या है हमारा प्रश्नवाचक सर्वनाम है। आप कहाँ जा रहे हैं, सो जो कहाँ शब्द है वो हमारा क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। इन सभी उदाहरण में आपने देखा कि क्वेश्चनिंग की जा रही यानी कि प्रश्न पूछा जा रहा है, इसलिए जो ये शब्द है ये क्या है हमारे प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द है।
नेक्स्ट हमारा है संबंधवाचक सर्वनाम। वे सर्वनाम शब्द जो वाक्य में आने वाले दूसरे सर्वनाम शब्दों से जुड़े होते हैं उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। एग्जाम्पल से समझिए, जो लाल रंग की साइकिल है वो मेरी है। अब देखो यहाँ पर दो सर्वनाम शब्द आए हुए हैं और दोनों क्या है, एक दूसरे से रिलेटेड है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसमें क्या है, संबंधवाचक सर्वनाम है। जो खेल रहे हैं वे मेरे भाई हैं। सो जो और वे ये दोनों क्या है, सर्वनाम शब्द है और दोनों ही एक दूसरे से संबंधित है, दोनों ही एक दूसरे से रिलेटेड है। इसका मतलब क्या है, इसमें संबंधवाचक सर्वनाम है। और इसे कुछ उदाहरण देख सकते हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे। सो इसमें दो सर्वनाम शब्द आ गए, जैसा और वैसा, और दोनों ही क्या है, एक दूसरे से संबंधित, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जो डर गया वो मर गया, तो जो और वो दोनों सर्वनाम शब्द है और दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जो बोएगा वही काटेगा, ये भी क्या है, दोनों एक दूसरे से संबंधित है। जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी और उसकी दोनों सर्वनाम शब्द है और दोनों ही एक दूसरे से रिलेटेड है। नेक्स्ट हमारा है निजवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग काम करने वाला व्यक्ति अपने लिए करता है वे शब्द क्या होते हैं आपके, निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे कि मैं अपने आप तैयार हो जाऊंगा, तो इस बच्चे ने अपने लिए शब्द यूज किया है क्या, अपने आप, तो ये क्या हमारा निजवाचक सर्वनाम है। रीना चलो मैं तुम्हें पढ़ा देती हूँ, माँ मैं खुद पढ़ लूंगी, जो उसने ये शब्द है खुद, ये क्या क्या है, अपने लिए यूज किया है, इसका मतलब क्या है, ये निजवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट है हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए। जो स्वयं शब्द है मीन्स वो अपने आप के लिए यूज किया जा रहा है, वो क्या है, निजवाचक सर्वनाम है। मेहमान अपने आप चले गए, सो अपने आप जो शब्द है वो क्या है हमारा, निजवाचक सर्वनाम है। सो कॉन्सेप्ट को समझने के बाद अब हम इसकी वर्कशीट डिस्कस कर लेते हैं। दिए गए शब्दों में जो सर्वनाम शब्द नहीं है उस पर आपको गोला लगाना है। सो वे, मुझे और वही, ये हमारे क्या है, सर्वनाम शब्द है। शेर इसमें आपका सर्वनाम शब्द नहीं है, इस पर हम गोला लगाएंगे। इसकी, जिसको, राजा, स्वयं, तो राजा क्या है हमारा, ये हमारा संज्ञा शब्द है, ना कि हमारा सर्वनाम है। शेर भी हमारा क्या है, संज्ञा शब्द है। नेक्स्ट चलेंगे हम, फिर, उन्हें, आप, तुम, तो जो फिर हमारा शब्द है ये क्या है, हमारा सर्वनाम शब्द नहीं है। अभी, तुम, हम, कुछ, तो अभी हमारा क्या है, सर्वनाम शब्द नहीं है। उसका, इसलिए, जो, खुद, इसलिए हमारा सर्वनाम शब्द नहीं है। और बाकी जो आपके बच गए हैं ये सभी क्या आपके सर्वनाम शब्द हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेखांकित शब्दों में सर्वनाम के कौन से भेद हैं, टिक का निशान लगाइए।
कक्षा में प्रथम कौन आएगा? तो इसमें देखो प्रश्न पूछा जा रहा है, इसका मतलब इसमें क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट हमारा है दूध में कुछ गिर गया है। इसमें क्या कुछ गिर गया है, यानी कि वो कंफर्म नहीं है कि इसमें क्या गिरा है, तो ये हमारा क्या होगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम होगा। नेक्स्ट हमारा है हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए, यानी कि जो ये स्वयं शब्द है ये अपने आप के लिए यूज हुआ है, तो इसमें होगा हमारा निजवाचक सर्वनाम। यह मेरा भाई है, सो ये निश्चित है कि वह उसे पता है कि वो किसको बोल रही है कि यह मेरा भाई है, तो इसमें हमारा क्या होगा, निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। मैं स्कूल जा रहा हूँ, तो इसमें मैं शब्द यूज हुआ है, मीन्स ये क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम शब्द है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सर्वनाम के आधार पर सही वाक्य करके लिखिए। सो, पहला हमारा सेंटेंस है वह ने नाश्ता किया। इस वह शब्द को हमें चेंज करना है, हम यहाँ क्या लिखेंगे, आपने नाश्ता किया। नेक्स्ट है यह हमारे कपड़े हैं, ये हमारे कपड़े हैं। नेक्स्ट है जल्दी से कोई को बुलाओ। जो कोई शब्द है वो हमें चेंज करना है, जल्दी से किसी को बुलाओ। नेक्स्ट हमारा है तुम वहां किसकी बात की, तुमने वहां किसकी बात की। दिए गए शब्दों में से उचित सर्वनाम शब्द छांटकर खाली जगह भरिए। डैश मेरी बहन है, वो मेरी बहन है। डैश क्या बना रही है, आप क्या बना रही हैं। नेक्स्ट हमारा है डैश कहीं जा रही हो, तुम कहीं जा रही हो। तुमने अपना काम डैश करना है, तुम्हें अपना काम स्वयं करना है। डैश गा रहा है, डैश गायक है, जो गा रहा है वह गायक है। माँ मुझे खाने के लिए कुछ दे दीजिए। नेक्स्ट हमारा है दिए गए सर्वनाम शब्दों से वाक्य बनाइए। मुझे, उसको और खुद। तो मुझे से हम क्या वाक्य बनाएंगे, जो आपको अच्छा लगे आप वो वाक्य बना सकते हैं। मैं यहाँ पे लिखूंगी मुझे अभी यहाँ बहुत काम करना है। नेक्स्ट हमारा है उसको, राजा ने उसको बहुत धन दिया। नेक्स्ट हमारा है खुद, मैं खुद लिख सकती हूँ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सर्वनाम शब्द से वाक्य पूरे कीजिए तथा सर्वनाम शब्द किस संज्ञा शब्द की जगह पर आया है यह भी हमें लिखना है।
सो फर्स्ट हमारा है सीमा बोली डैश अपना काम खुद करूंगी। उसने क्या बोला? मैं अपना काम खुद करूंगी। अब आपको ये बताना है कि जो आपने सर्वनाम शब्द यहाँ पर यूज किया है ये आपने किस संज्ञा शब्द के स्थान पर यूज किया है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि सर्वनाम शब्द वे होते हैं जो संज्ञा के स्थान पर यूज किए जाते हैं। सो यहाँ पर जो मैं शब्द है ये किसके लिए यूज हुआ है? ये सीमा के लिए यूज हुआ है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? सीमा के लिए। सीमा क्या है हमारा? संज्ञा शब्द है और इसकी जगह पे क्या यूज हुआ है? मैं। राम ने दोस्त से कहा आज डैश घूमने जाऊंगा, आज मैं घूमने जाऊंगा। तो जो मैं शब्द है ये किसके लिए यूज हुआ है? राम के लिए यूज हुआ है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? राम के लिए। राम क्या हमारा? संज्ञा शब्द है। विवेक ने बताया कि डैश किताब पढ़ना अच्छा लगता है। तो क्या लिखेंगे? मुझे किताब पढ़ना अच्छा लगता है। जो मुझे शब्द है ये किस संज्ञा शब्द के लिए आया है? ये आया है विवेक के लिए, किसी व्यक्ति का नाम है। सो ये क्या होगा? विवेक के लिए। संज्ञा के टॉपिक में हमने जाना था कि जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम का बोध कराए वो हमारे क्या होते हैं? संज्ञा होते हैं। कौआ उड़ रहा था कि उसने नीचे एक रोटी का टुकड़ा देखा। सो जो उसने शब्द है ये किसके लिए यूज हुआ है? ये कौआ के लिए यूज हुआ है। और जो कौआ है वो क्या है हमारा? संज्ञा शब्द है, ये किसी पक्षी का नाम है। सो जितने भी आपके नेमिंग वर्ड होते हैं उन सभी को हम नाउन बोलते हैं, यानी कि संज्ञा कहते हैं। सो यहाँ पर हमारी वर्कशीट का एंड होता है। आई होप आपको वर्कशीट अच्छे से समझ आई होगी। आपको ये वर्कशीट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें। Thanks for watching, have a good day.